Priyanka Gandhi वाड्रा का जन्म 12 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को दिल्ली, भारत में हुआ था। प्रियंका गांधी भारत के एक प्रमुख राजनीतिक परिवार से आती हैं। वह पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी और सोनिया गांधी की बेटी हैं। प्रियंका गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नेता राहुल गांधी की बहन हैं। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा मॉडर्न स्कूल, नई दिल्ली से पूरी की। प्रियंका गांधी ने दिल्ली विश्वविद्यालय के जीसस एंड मैरी कॉलेज से मनोविज्ञान में स्नातक की डिग्री प्राप्त की है। वह उन्नीस सौ निन्यानवे से भारतीय राजनीति में सक्रिय रूप से शामिल हैं। प्रियंका गांधी अपने करिश्माई व्यक्तित्व और प्रभावी प्रचार कौशल के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के समर्थन में आम चुनावों के दौरान बड़े पैमाने पर प्रचार किया है। प्रियंका गांधी ने 2019 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव के रूप में औपचारिक राजनीति में प्रवेश किया। वह राजनीतिक रैलियों और सार्वजनिक सभाओं को संबोधित करने में सक्रिय रूप से शामिल रही हैं। प्रियंका गांधी को उनके सशक्त और मुखर भाषणों के कारण अक्सर फायरब्रांड नेता कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की उपस्थिति को मजबूत करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। प्रियंका गांधी महिला सशक्तिकरण और सामाजिक कल्याण की दिशा में सक्रिय रूप से काम कर रही हैं। वह जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं और आम लोगों से जुड़ाव के लिए जानी जाती हैं। प्रियंका गांधी बेरोजगारी, शिक्षा और महिला अधिकारों जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर मुखर रही हैं। उन्हें एक राजनीतिक वंश का हिस्सा होने के कारण आलोचना का सामना करना पड़ा है, लेकिन उनके पास एक मजबूत समर्थन आधार भी है। प्रियंका गांधी ने बिजनेसमैन रॉबर्ट वाड्रा से शादी की है और उनके दो बच्चे हैं। उन्हें एक संभावित भावी नेता के रूप में देखा जाता है जो भारतीय राजनीति में एक नया दृष्टिकोण ला सकती है। प्रियंका गांधी अपनी दादी, पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से काफी मिलती जुलती होने के लिए जानी जाती हैं।